इसमें नवधा भक्ति में विजयरत की चौपाईयों में जो योग के साधन कहें हैं उसमें योग भाव चेतना में प्रतिष्ठित होने के लिए तीन मैंने आपको साधन बताए थे शिबत भगवत गीता की सोनवा ध्याय के तिन स्लोग रामचरित मानस के नवधा भक्ती की चोपाया विजरत की चोपाया इनमें जो साधन कहें उन साधनों को आत्म साथ करते वे अत्वा अश्टांग योग के जो यमनियवासन प्रणायं प्रत्य हरधाना ध्यान समाध है यमाहशवचसंदोसात अबस्वाद्य इश्यपुरिदाना यह इनको पूरा आत्म साथ करके मैं कहते हूं योग को करना योग को जीना तब योग करो फिर देखो कोई रोग नहीं रहेगा योग पूरा आयरवेद आयरवेद क्योशत खान पान अनूपान पत्या पत्ये विधी और निशेद जो करना है वो किसी भी कीमत पर करना है इच्छा हो या ना हो इच्छा हैं तो ऐसी है आने जानी है इच्छाओं का क्या भरोसा मन की तमन्नाओं का क्या भरोसा यह तो ऐसी मन में तरंग उठती रहती है ले होती रहती है तंत्र है इच्छा हो या ना हो समझ में आए या ना है कई बार दिमाग खराब होता है नजारे कौन से जन्म का कौन सा प्रारब्द दो साड़े आ जाता है और कहां से आदमी कौन सी गर्द बाउत से प्रभावित हो जाता है बेकार की चीजे योग पूरा कर लो अरवीद अरवीद का खान पान अनो पान विधी निशेद जो उसमें पत्था पत्थे बताएगे उसका पुरा ध्यान कर लो फिर जो या तहरा भी बतारी इनको घर पर भी कंटिन्यू कर लेना एक दो सब्ता से लेकर के एक दो माह में सारे रोख खतम